BPSC की तरफ से कल देर रात प्रखंड कृषि पदाधिकारी व यहाँ पर इनके समकक्ष पदों पर जो आपकी वैकेंसी निकाली गई थी, जिसके यहाँ पर लिखित एग्जाम BPSC की तरफ से ले लिया गया है। तो कल यहाँ पर इसका जो अतिरिक्त परीक्षा फल है वो भी यहाँ पर BPSC की तरफ से जो है वो जारी किया गया। हालांकि इसका जो Result है BPSC की तरफ से सत्रह पाँच दो हज़ार चौबीस को ही प्रकाशित किया गया था, जिसमें कुल आप यहाँ पर देखेंगे तो दो हज़ार दो सौ तिहत्तर जो कैंडिडेट थे तो वो यहाँ पर जो है वो सफल हुए थे। लेकिन ये जो आपका Result था BPSC की तरफ से बढ़ा हुआ जो आपका आरक्षण का दायरा था यानी पैंसठ फीसदी जो आपका आरक्षण था, तो उसके हिसाब से BPSC की तरफ से आपका Result जारी किया गया। लेकिन आप सभी लोगों को पता होगा कि माननीय उच्च न्यायालय पटना की तरफ से ये जो आपका बढ़ा हुआ आरक्षण है इसको समाप्त कर दिया गया। फिर उसके बाद यहाँ पर क्या है कि आपका जो सुप्रीम कोर्ट है तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी यहाँ पर बिहार सरकार को कोई यहाँ पर राहत जो है वो नहीं मिला। तो फिर यहाँ पर जो आपके सामान्य प्रशासन विभाग बिहार सरकार ने तो उनके तरफ से यहाँ पर आपके निर्णय जो है वो लिए गए कि जो आपका पूर्व का आरक्षण का प्रावधान है यानी पचास फीसदी, तो इसी आरक्षण के प्रावधान के हिसाब से यहाँ पर जो Result है BPSC जो है वो जारी करे। तो फिर यहाँ पर BPSC की तरफ से क्या किया गया कि फिर यहाँ पर कुल आप यहाँ पर देखेंगे तो कुल यहाँ पर नए जो है कैंडिडेट हैं जिनकी टोटल यहाँ पर संख्या जो है वो दो सौ उनहत्तर जो है वो दी गई है यानी टू सिक्स नाइन। तो उनका मतलब इनका यहाँ पर जो Result है वो यहाँ पर BPSC की तरफ से जो है वो दिया गया, जो कि पहले इतना तो दिया ही गया था। फिर यहाँ पर देखेंगे तो ये जो कल का BPSC की तरफ से Result जारी किया गया है इसमें यहाँ पर नए जो है वो कैंडिडेट हैं जिनको यहाँ पर साक्षात्कार के लिए यानी इंटरव्यू के लिए जो है बुलाया गया है। इसमें आप यहाँ पर देखेंगे तो इसमें जो आपका कोर्ट केस है उसके बारे में आपके जिक्र जो है किया गया कि यहाँ पर जो आरक्षित वर्गों के लिए यहाँ पर जो संशोधित आरक्षण प्रतिशत के संबंध में यहाँ पर जो आपका पटना हाईकोर्ट में जो आपका मामला दायर था गौरव कुमार व अन्य यहाँ पर बनाम बिहार सरकार, उसके बारे में। फिर उसके बाद यहाँ पर जो माननीय उच्च न्यायालय पटना है तो उनकी तरफ से जो आपका आरक्षण नया आरक्षण नीति थी तो उसको यहाँ पर आपका रद्द जो है वो कर दिया गया था। फिर उसके बाद ये जो सामान्य प्रशासन विभाग है तो उनके बाद से यहाँ पर आपका मामला जो है सर्वोच्च न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट में आपका गया। तो फिर यहाँ पर आगे बोला गया कि यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जैसे भी आपका जिस तरीके से आपका आदेश रहता है तो उसी आदेश के फलाफल से यहाँ पर प्रभावित होने का शर्त पर यहाँ पर पूर्व जो आपका प्रवृत्त आरक्षण के प्रावधान है उसके अनुसार यहाँ पर जो नियुक्ति है उसकी यहाँ पर आपकी कार्रवाई जो है वो की जाए। और इसमें आप यहाँ पर देखेंगे तो पूर्व का मतलब यहाँ पर पचास फीसदी जो आपका आरक्षण होगा उसी के अनुसार यहाँ पर जो Result वगैरह है या फिर जो आपकी रिक्तियाँ वगैरह या फिर जो रोस्टर क्लियरेंस है उसको लेकर यहाँ पर आपके जो है वो दिए गए हैं। अब इसमें आप यहाँ पर देखेंगे तो टोटल यहाँ पर जो टू सिक्स नाइन कैंडिडेट है उनका यहाँ पर जो रोल नंबर है वो यहाँ पर आपका जो है दिया गया है। लेकिन आप यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि ये अभी तक जो आपका BPSC है तो BPSC की तरफ से इसका जो फाइनल Result है वो यहाँ पर आपका जारी जो है वो नहीं किया गया है, जो कि इसमें हम इसमें खासतौर पर यहाँ पर जो bpsctre3 के Result को लेकर जो यहाँ पर आपका चला है कि अब यहाँ पर BPSC की तरफ से इसी तरीके से यहाँ पर आपका Result जारी किया जाएगा, तो उसको लेकर भी हम यहाँ पर जो है बात करेंगे। इसमें देखिए ये जो आपका कृषि विभाग वाला जो Result है तो BPSC, BPSC की तरफ से इन लोग को यहाँ पर इंटरव्यू के लिए जो है वो शॉर्ट लिस्टेड किया है, यानी फाइनल जो आपका Result है वो BPSC की तरफ से अभी तक इनका नहीं दिया गया है, जो कि BPSC के चेयरमैन अभी हाल ही में आपने देखा होगा कि प्रेस कॉन्फ्रेंस किए थे तो उन्होंने साफ तरीके से बोला था कि जो भी यहाँ पर फाइनल Result होगा सुप्रीम कोर्ट का जिस तरीके से डिसीजन होगा उसी डिसीजन के आधार पर यहाँ पर जो फाइनल Result होगा वो यहाँ पर आपका जारी किया जाएगा, जो कि वो किसको लेकर बोल रहे थे, यहाँ पर जो सत्तरवीं BPSC थी तो उसको लेकर बोले थे कि सत्तरवीं BPSC का हम यहाँ पर फॉर्म भी सबमिट करा लेंगे, प्रीलिम्स का हम यहाँ पर एग्जाम भी जो है वो ले लेंगे और फिर उसके बाद मेंस का भी एग्जाम जो है वो ले लेंगे और इंटरव्यू में उन लोग को यहाँ पर शामिल भी कर लेंगे। लेकिन यहाँ पर जो आपका फाइनल Result होगा यानी अंत वाला जो आपका Result होगा, तो जिस तरीके से आपका सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन होगा उसी डिसीजन के आधार पर ही हम यहाँ पर जो है वो Result जारी करेंगे। जो कि इसमें आप यहाँ पर देखेंगे कि यदि यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में जो आपका डिसीजन है, यदि इंटरव्यू, जब इंटरव्यू के लिए यहाँ पर बुलाया जा रहा है तो उस टाइम पे भी डिसीजन आता है, तो यहाँ पर बहुत सारे कैंडिडेट यहाँ पर जो आरक्षित वर्ग के जो कैंडिडेट होंगे तो उनको यहाँ पर मेंस के एग्जाम में भी जो है वो शामिल किया जाएगा और फिर उनको यहाँ पर इंटरव्यू में भी जो है मौका दिया जाएगा, जो कि ऐसा BPSC के चेयरमैन की तरफ से स्पष्ट आपका बोला गया, क्योंकि यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जैसे भी आपका डिसीजन होगा उसी डिसीजन के यहाँ पर जो फलाफल होगा उस पर यहाँ पर आपका प्रभावित होगा। तो इसका मतलब साफ है कि जो आपका प्रीलिम्स का Result होगा, प्रीलिम्स के Result से लेकर आपका जो फाइनल Result होगा वहाँ तक ये इसका जो प्रभाव होगा वो यहाँ पर आपको जो है वो देखने को मिलेगा। इसलिए आप यहाँ पर देखेंगे तो ये जो भी आपका कृषि वाला हो या फिर यहाँ पर आपके सत्तरवीं BPSC वाला हो, इसमें आपके साफ तौर पे अंतिम जो आपका Result है उसमें आपके सुप्रीम कोर्ट के जो आपके डिसीजन है उसको लेकर, मतलब उसका एक तरीके से इंतजार करने को लेकर यहाँ पर आपके बोले जा रहे हैं। तो यहाँ पर उसी तरीके से आप यहाँ पर समझेंगे कि यहाँ पर जो BPSC टीचर यानी TRE थर्ड वाला जो Result है ये तो यहाँ पर आपका फाइनल Result है, क्योंकि इसमें तो आपका ऐसा नहीं कि Result के बाद आपका फिर से कोई आपका दूसरा मेधा सूची बनेगा। ये जो आपका TRE थर्ड का Result जारी होगा BPSC की तरफ से तो ये तो आपका फाइनल Result हो जाएगा। इसलिए आप यहाँ पर देखेंगे तो अन्य जो आपका Result है उसमें आपके पचास फीसदी आरक्षण के आधार पर आपको आपका Result जारी कर दिया जा रहा है, लेकिन फाइनल Result नहीं। लेकिन यहाँ पर इसी मैटर पे लोग यहाँ पर क्या करें कि BPSC TRE थर्ड वाला जो Result है इसमें काफ़ी ज़्यादा जो डिले है वो तो यहाँ पर BPSC की तरफ से किया जा रहा है। अभी तक आप यहाँ पर देखेंगे तो फाइनल आंसर की अभी तक नहीं आया। और उसके साथ ही रोस्टर क्लियरेंस को लेकर देखेंगे तो रोस्टर क्लियरेंस भी जो आपके अलग अलग जितने भी जिला शिक्षा विभाग हैं तो उनकी तरफ से आपके नहीं किए गए, मात्र तीन चार आपके जिला हैं जो कि छोटे छोटे जिले हैं जहाँ से आपका रोस्टर क्लियरेंस वगैरह जो है हुआ है। हालांकि अब यहाँ पर देखिए BPSC TRE थर्ड वाले मैटर पे क्या आपका निर्णय जो है वो लिया जाता है, लेकिन यहाँ पर मैक्सिमम चांस है कि ये जो आपका सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन है उसी डिसीजन का ये लोग जो है इंतजार कर रहे हैं और फिर उसी के बाद मतलब जिस तरीके से भी डिसीजन होगा फिर यहाँ पर जो TRE थर्ड का Result होगा वो यहाँ पर आपको जो है वो देखने को मिलेगा। क्योंकि यदि मान लीजिए पचास फीसदी जो आपका रोस्टर है यदि उस पर यहाँ पर BPSC की तरफ से आपका Result जारी कर दिया जाता है और फिर उसके बाद यहाँ पर क्या होता है कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो बिहार सरकार है उनको राहत मिल जाता है और यहाँ पर बोला जाता है कि नहीं आपका जो पैंसठ फीसदी वाला जो आरक्षण था उसे आप यहाँ पर जो है वो लागू कर लीजिए। तो फिर यहाँ पर क्या होगा कि बहुत सारे ऐसे जो है कैंडिडेट होंगे जो यहाँ पर सामान्य श्रेणी के कैंडिडेट होंगे, आप लोग को यहाँ पर चयन भी हो जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ पर क्या होगा कि आप लोग को यहाँ पर बाहर भी जो है होना पड़ेगा, क्योंकि इसमें आप यहाँ पर देखेंगे तो ये जो आपका Result मतलब ये जो आपका कल का जो नई जो आपका जिन कैंडिडेट को अतिरिक्त यहाँ पर Result में शामिल किया गया, तो इसमें आप यहाँ पर देखेंगे अंतिम वाले पॉइंट पे जहाँ पर आपका साफ तौर पर बोला गया कि यहाँ पर जो आपका माननीय सर्वोच्च न्यायालय होगा यानी सुप्रीम कोर्ट होगा, तो सुप्रीम कोर्ट में ये जो आपका याचिका दाखिल की गई है तो उसमें यहाँ पर जो भी पारित होने वाला आदेश होगा उस आदेश के फलाफल से ये जो आपका Result होगा वो यहाँ पर आपका प्रभावित होगा, यानी इसमें यहाँ पर इंटरव्यू में भी आपका जो है प्रभावित होगा। क्योंकि यदि ये जो आपका कृषि विभाग वाला जो है तो यदि इंटरव्यू आपका हो गया और फिर इंटरव्यू होने के बाद फाइनल जो आपका Result है वो आपका उसी तरीके से जो है वो रुका हुआ है और फिर पता चले कि यहाँ पर पैंसठ फीसदी जो आरक्षण है उसको यहाँ पर अप्रूवल सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी मिल गया, तो फिर यहाँ पर क्या होगा कि जो यहाँ पर सामान्य श्रेणी के कैंडिडेट होंगे उनका यहाँ पर क्या होगा कि भले ही आप यहाँ पर इंटरव्यू दे दिए होंगे, इंटरव्यू में आपका अच्छा खासा मार्क्स होगा वो यहाँ पर आपका नहीं देखा जाएगा, बल्कि आपका जो मार्क्स होगा जिस मार्क्स पे आप यहाँ पर क्या किए हैं कि इंटरव्यू में शामिल हुए हैं तो उसमें आप लोग जिन लोगों के यहाँ पर जो सामान्य श्रेणी के कैंडिडेट होंगे आप लोग के यहाँ पर जो चयन होगा वो यहाँ पर आपका जो है वो निरस्त कर दिया जाएगा, क्योंकि आपका निरस्त चयन आपका निरस्त होगा, यानी आपको आपका यहाँ पर जो इंटरव्यू है वो यहाँ पर आपका खत्म होगा, तभी तो यहाँ पर जो पंद्रह फीसदी जो आरक्षित वर्ग के कैंडिडेट होंगे उनको यहाँ पर फिर से इंटरव्यू में बुलाया जाएगा और फिर यहाँ पर जो फाइनल Result होगा तो उनको यहाँ पर जो है वो शामिल किया जाएगा। तो इसलिए आप यहाँ पर देखेंगे तो यदि BPSC की तरफ से TRE थर्ड का Result भी जो है वो जारी कर दिया जाता है तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर जो कैंडिडेट होंगे आप लोग यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जो झटका है वो यहाँ पर जो है वो लगेगा। इसमें जो यहाँ पर सामान्य श्रेणी के कैंडिडेट होंगे चाहे आप मेल हो या फिर फीमेल हो, दोनों लोग को यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा झटका लगेगा। और इसमें सबसे ज़्यादा जो यहाँ पर आपका झटका लगेगा जो यहाँ पर अदर स्टेट की फीमेल होंगी उनको जो है वो काफ़ी ज़्यादा झटका लगेगा। अब यहाँ पर कैसे आप यहाँ पर समझिए, जैसे यहाँ पर देखिए कि यदि वर्तमान में मान लीजिए यहाँ पर BPSC की तरफ से पचास फीसदी जो आपका आरक्षण है उस पर आपका TRE थर्ड का जो है वो Result जारी कर दिया जाता है। फिर उसके बाद यहाँ पर क्या होता है कि बाद में आपका पैंसठ फीसदी जो आरक्षण होता है उसको यहाँ पर अप्रूवल मिल जाता है। तो ऐसा आप यहाँ पर मत समझिएगा कि ये जो आपका पैंसठ फीसदी कर दिया जाता है तो चलिए यहाँ पर ठीक है BPSC TRE फोर्थ में आपका लागू होगा, ऐसा आपका बिल्कुल नहीं। BPSC TRE थर्ड में ही आपका जो पैंसठ फीसदी आरक्षण होगा Result जारी भी कर दिया जाता है और आप लोग यहाँ पर मेरिट लिस्ट में शामिल भी कर लिया जाता है। तो फिर से यहाँ पर उसको निरस्त करके फिर से यहाँ पर क्या होगा कि नया जो आपका मेरिट लिस्ट होगा वो यहाँ पर आपके BPSC की तरफ से जो है वो जारी कर दिए जाएंगे, क्योंकि ऑलरेडी जो TRE थर्ड का Notification था वो यहाँ पर आपका पैंसठ फीसदी जो आपके आरक्षण थे उसी आरक्षण के हिसाब से ही यहाँ पर जो आपकी रिक्तियाँ थी उसके यहाँ पर आपका रोस्टर क्लियरेंस जो है हुआ था। तो इसमें यहाँ पर क्या होगा कि जो यहाँ पर पंद्रह फीसदी आपका आरक्षण बढ़ा हुआ है तो यहाँ पर पचास फीसदी आरक्षण पे आपका Result जारी कर दिया गया, पैंसठ फीसदी को यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से अप्रूवल मिल गया। तो अब यहाँ पर जो आरक्षित वर्ग के कैंडिडेट होंगे उनका यहाँ पर जो Result बनेगा, मतलब उनको जो आरक्षण दिया जाएगा BPSC TRE थर्ड में वो यहाँ पर पैंसठ फीसदी आरक्षण दिए जाएंगे। इसका मतलब साफ है कि पंद्रह फीसदी यहाँ पर फिर क्या होगा कि जो सामान्य श्रेणी के कैंडिडेट होंगे आप लोग यहाँ पर जो चयन होगा वो यहाँ पर आपका निरस्त होगा, तभी तो यहाँ पर निरस्त होगा। तो जो यहाँ पर आरक्षित वर्ग के कैंडिडेट होंगे उनका यहाँ पर जो आरक्षण का दायरा होगा वो यहाँ पर बढ़ेगा और यहाँ पर जो भी जिस भी आरक्षित श्रेणी में जितना आपका आरक्षण दायरा बढ़ेगा तो फिर यहाँ पर उतने जो कैंडिडेट होंगे उनका यहाँ पर जो है वो चयन होगा। तो ये यहाँ पर जो मेल कैंडिडेट है उनको लेकर यहाँ पर आपका हो गया। और फिर यहाँ पर फीमेल को लेकर देखेंगे तो फीमेल को थोड़ा सा और ज़्यादा जो है वो झटका लगेगा। झटका इसलिए लगेगा क्योंकि यहाँ पर जो अनरिजर्व कैटेगरी के फीमेल हैं, आप सभी लोगों को पता है कि यहाँ पर जो सीट होता है उसमें आपको पचास फीसदी जो सीट है वो यहाँ पर आपका जो है वो दिया जाता है और यहाँ पर पचास फीसदी आरक्षण होगा। इसका मतलब साफ है कि अनरिजर्व फीमेल में भी यहाँ पर आपके कैटेगरी में यहाँ पर पचास फीसदी आपको यहाँ पर आरक्षण जो है वो मिल गया और फिर यहाँ पर बाद में पैंसठ फीसदी आपके आरक्षण किए जाते हैं। इसका मतलब साफ है कि जो भी यहाँ पर सामान्य श्रेणी की फीमेल कैंडिडेट होंगी तो आप यहाँ पर जो पंद्रह प्रतिशत एक तरीके से जो भी यहाँ पर चयनित होंगी तो आप लोग को यहाँ पर मतलब बाहर होना पड़ेगा, आपका यहाँ पर जो चयन होगा वो यहाँ पर आपका निरस्त होगा। तभी तो यहाँ पर जो आरक्षित वर्ग की जो यहाँ पर फीमेल कैंडिडेट होंगी उन उसमें यहाँ पर जो सीट होगा वो यहाँ पर बढ़ेगा और उनके यहाँ पर जो चयन है वो मतलब उनका यहाँ, यहाँ पर जो चयन है वो यहाँ पर इस तरीके से पैंसठ फीसदी आरक्षण के हिसाब से उन लोग के यहाँ पर चयन होगा। ये आपका अनरिजर्व फीमेल को लेकर हो गया। अब यहाँ पर देखिए अदर स्टेट के जो फीमेल कैंडिडेट हैं उनको यहाँ पर सबसे ज़्यादा झटका इसलिए लगेगा क्योंकि इनका यहाँ पर जो चयन होगा, एक तो यहाँ पर अनरिजर्व फीमेल का जो सीट होगा इस पे तो यहाँ पर चयन होगा और इसमें भी जो आपके पंद्रह फीसदी जो आपके सीट हैं वो यहाँ पर आरक्षित सीट में मतलब जो आपका आरक्षित श्रेणी है उसमें आपका जाएगा। तो यहाँ से यानी फीमेल वाले सीट से तो ऑलरेडी यहाँ पर पंद्रह फीसदी जो आपका सीट है वो यहाँ पर आपका कटा। और फिर उसके बाद बहुत सारी आप यहाँ पर देखेंगे जो अदर स्टेट की फीमेल कैंडिडेट होती हैं तो उनके यहाँ पर जो चयन है अनरिजर्व जो मेल वाला सीट है उस सीट पर भी होता है। आ, मतलब आप तो आप तो रहती इसमें हैं, यानी अनरिजर्व फीमेल में आप लोग यहाँ पर जो फॉर्म वगैरह हो या फिर जो भी यहाँ पर आपके मेरिट होते हैं वो आपके यहाँ पर होते हैं, लेकिन आप यहाँ पर मेरिट में आते हैं तो आप लोग का जो चयन है वो यहाँ पर आपका अनरिजर्व मेल वाला, जो कि अनरिजर्व ये आपका मेल नहीं होता है, बस आपके अनरिजर्व जो है वो रहते हैं, इसमें आपका मेल फीमेल नहीं रहता है, बस यहाँ पर आपके अनरिजर्व जो है वो रहते हैं, तो इसमें भी आपका चयन रहता है। तो आप यहाँ पर देखेंगे तो इसमें अनरिजर्व फीमेल से तो यहाँ पर आपका टोटल पंद्रह फीसदी मतलब जो आपका आरक्षण बढ़ा हुआ था वहाँ से आप ये इसमें आपका घाटा लगा और इसमें भी एक अच्छा खासा जो घाटा होगा वो यहाँ पर जो है वो लगेगा। तो इसलिए यहाँ पर जो अदर स्टेट की फीमेल कैंडिडेट होंगी आप लोग यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो घाटा होगा वो यहाँ पर आपका लगेगा यदि पैंसठ फीसदी यहाँ पर जो आरक्षण है वो यहाँ पर कर दिए जाते हैं तब। लेकिन यदि पचास फीसदी यहाँ पर आरक्षण रहते हैं तो आपने देखा होगा कि T R E B P S C T R E first का पी आर टी का आर टी I की तरफ से आपका डाटा जो है मांगा गया था कि अदर स्टेट की कितनी यहाँ पर फीमेल कैंडिडेट हैं जो यहाँ पर B P S C T R E first primary में जो है वो सिलेक्टेड हैं। तो फिर BPSC की तरफ से आर टी I दिए गए थे कि टोटल यहाँ पर जो फीमेल, फीमेल का मतलब यहाँ पर सामान्य श्रेणी की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, रिजर्व को लेकर नहीं, बस यहाँ पर सामान्य श्रेणी की, तो टोटल सत्रह हज़ार के लमसम फीमेल जो है वो सिलेक्ट थी और उस सत्रह हज़ार में से दस हज़ार कुछ लगभग ग्यारह हज़ार के लमसम आप यहाँ पर मान सकते हैं या फिर साढ़े दस हज़ार के लमसम जो फीमेल थी जो यहाँ पर अदर स्टेट की जो है फीमेल कैंडिडेट थी। तो उसी तरीके से आप यहाँ पर देखेंगे तो उस टाइम पे टीआरई फर्स्ट में जो आरक्षण का दायरा था वो पचास फीसदी आरक्षण था और अभी भी BPSC TRE थर्ड में आपके पचास फीसदी आरक्षण होते हैं। तो फिर यहाँ पर जो अदर स्टेट की फीमेल कैंडिडेट होंगी इनके यहाँ पर जो चयन होगा, मतलब आप यहाँ पर मान सकते हैं कि टीआरई फर्स्ट में जिस तरीके से हुआ था टीआरई थर्ड में भी, यानी वर्तमान का जो आपका टीआरई थर्ड चला है तो इसमें भी उसी तरीके से एक बड़ी संख्या में यहाँ पर जो है वो चयन होगा। और यदि पैंसठ फीसदी आरक्षण कर दिए जाते हैं तो नॉर्मल सी बात है पंद्रह फीसदी जो आपका सीट होगा डायरेक्ट जो आरक्षित वर्ग के जो कैंडिडेट होंगे उनके लिए जो है वो चला जाएगा। तो ऑलरेडी यहाँ पर जो पंद्रह फीसदी सीट होगा वो यहाँ पर आपका कट जाएगा। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो संख्या होगा वो आपको यहाँ पर अच्छा खासा जो है वो कम देखने को मिलेगा। ये तो BPSC की तरफ से यहाँ पर जो आपके प्रखंड कृषि पदाधिकारी थे उनका यहाँ पर जो आपका Result है जो कि इंटरव्यू के लिए यहाँ पर शॉर्ट लिस्टेड किया गया तो उसको लेकर दिया गया है। अब यहाँ पर देखिए BPSC के BPSC TRE थर्ड में किस तरीके से यहाँ पर विभाग की तरफ से जो है वो निर्णय लिए जाते हैं और जैसा भी विभाग की तरफ से आपके निर्णय लिए जाएंगे आप सभी लोग को पता होगा कि हम इस platform right to education India जो शेयर कर ही देते हैं। और अभी तक इस चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस जो जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless all, thank you.